दोस्तो कैसे हूँ आप सब उमीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे इस वाली वीडियो में हम बात करेंगे वाट्साप से डिलेटिड प्रोब्लम के सोल्यूशन पर दोस्तो जैसी आप अपने वाट्साप को उपन करने की कोशिस करते हैं अगर आपको कुछ इस तरह का दिखाई देता है वाट्साप इस नोट रिस्पॉर्णिंग तो इस प्रोब्लम का सोल्यूशन आपको कैसे करना है कम्पलेट जनकारी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ यहाँ पर हम आपको 3-4 method बताने वाला हूँ जहाँ से आपकी problem का solution 100% हो जाएगा लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने हैं पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज बेल आकिन को प्रेस कर लिजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ दोस्तों इस problem को short out करने के लिए हम यहाँ से बिल्कुल back आ जाते हैं आपको सबसे पहले step के अंदर अपने phone की setting को open कर लेना है उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रोल करना है यहाँ पर आपको apps वाला option ढू आपको नीचे तीन option दिखाए देते हैं four stop uninstall clear data आपको four stop पर click करके इसको disable कर देना है उसके बाद आपको clear data पर click करना है यहाँ से करना है इसका clear catch फिर आपको app permission पर click करना और जितनी भी यह permission है इन सभी को आपको कुछ बारी बारी से इस तरह से allow करना है और फिर आपको यह यहाँ से back आ जाना है back आने के बाद अब आपको अपने play store को open कर लेना है दोस्तों उपर आपको search bar दिखाई देगा आपको search bar पर click करना है और यहाँ पर आपको search कर देना है WhatsApp WhatsApp वाली application आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी और आपको यहाँ पर यह चेक करना है कि आप आपको WhatsApp पर इस तरह से कोई update देखने को मिलती है या नहीं अगर आपको इस तरह से कोई update देखने को मिलती है तो आप अपने WhatsApp को यहाँ से update कर लेना और उसके बाद आपको back आना है और एक पर अपने phone को restart कर देना है restart करने के बाद जैसे आप अपने WhatsApp को open करेंगे तो आपक करना है उपर आपको right side में three dots देखने को मिलेगी आपको इन पर क्लिक कर देना है और यहां से आपको reset app reference पर क्लिक करना और यहां से कर देना है reset apps यह कर देने के बाद दोस्तों आपको again WhatsApp को open करके चेक करना है अगर फिर भी problem solve नहीं होती है तो इस बार आपको अपने phone की setting को open करना है उपर about phone पर क्लिक करिएगा और यहां से अपने phone पर update देख लेनी है अगर यहां से कोई update आई हुई है आपको अपने phone को update कर लेनी है अगर दोस्तों फिर भी कोई problem बनी हुई है तब आपको finally क्या करना है दोस्तों जो आपका WhatsApp है इस पर long press करके रखिएगा app info पर आ जाना है और यहां से दोस्तों इस बार आपको करना होगा clear all data लेकिन इस step को आपको तब ही follow करना है तो आज वाली इस वीडियो के नमेर को आपको जेस्ट यही बताना था अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई या हमारे वीडियो की help साथ की problem का solution होता है तो अमीर करूंगा आप हमारे चैनल को subscribe करेंगे इस वीडियो को like करेंगे तो मिलेंगे एक नई वीडियो में तब तक के लिए बार बार friends love you all take care